दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि पिछले महीने जून के अंत में भारत सरकार ने टिकटॉक के अलावा 58 चीनी ऐप्स को भारत में बैन घोषित कर दिया था, जिसमें SHAREit, UC browser, Shein Club Factory, Clash of Kings, Helo जैसे कई ऐप्स शामिल थे। अब दोस्तों खबर ये सामने आ रही है कि इस महीने यानी कि जुलाई के अंत तक अन्य चीनी ऐप्स बैन की घोषणा होने वाली है। इसी के बारे में दोस्तों इस वीडियो में हम डिटेल्स में बात करने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। तो दोस्तों अब नई खबर ये सामने आ रही है कि भारत में अब PUBG समेत करीब 275 चीनी ऐप्स जो कि बैन होने के लिए सरकार इन सारी एप्लीकेशन की जांच कर रही है। भारत में 59 चीनी ऐप्स बैन करने के बाद अब सरकार चीन की कुछ अन्य 275 ऐप्स जो कि अभी इंडिया में प्ले स्टोर के ऊपर या फिर एप्लीकेशन स्टोर के ऊपर अवेलेबल है, इन सारे एप्लीकेशन के ऊपर सरकार की नज़र है और ये सारे एप्लीकेशन की जांच अभी सरकार के अंडर में चल रही है। इन सारे एप्लीकेशन को बैन करने में हमारी इंडियन गवर्नमेंट तैयारी कर रही है। सरकार ये चेक कर रही है कि चीन के जितने भी सारे एप्लीकेशन अभी प्ले स्टोर के ऊपर अवेलेबल है, ये सारे ऐप्स किसी भी तरह से नेशनल सिक्योरिटी और यूजर प्राइवेसी के लिए खतरा तो नहीं बन रही है। बस इसी के ऊपर सरकार की इन सारे एप्लीकेशन के ऊपर जांच हो रही है। इन 270 ऐप्स में दोस्तों आपको हैरान करने वाली ये बात है कि PUBG भी शामिल है। जो आपको दोस्तों पता होगा कि PUBG application जो है वो चाइना की बिल्कुल भी नहीं है। ये एप्लीकेशन दोस्तों साउथ कोरिया की है, लेकिन ये एप्लीकेशन चाइना के वैल्यूएबल इंटरनेट टेंसेंट का हिस्सा है। इसी के लेकर दोस्तों इस एप्लीकेशन को भी बैन करने को लेकर सरकार में अभी चर्चा चल रही है। साथ ही में दोस्तों चाइना के 275 ऐसे एप्लीकेशन जो कि अभी भी प्ले स्टोर के ऊपर अवेलेबल है, जिनमें Xiaomi, Zhili app, e commerce, Alibaba, AliExpress app, Resso, ByteDance की you like app भी शामिल है। बात दोस्तों सामने ये आ रही है कि सरकार इन सभी 270 ऐप्स को या इनमें से कुछ ऐप्स को बैन कर सकती है। सरकार अभी ये जांच में जुटी है कि ये सारे एप्लीकेशन जो चाइना से अवेलेबल है अपने प्ले स्टोर के ऊपर, ये सारे एप्लीकेशन कुछ ऐप डेटा शेयरिंग और प्राइवेसी के नियमों का उल्लंघन तो नहीं कर रही है। इसी के ऊपर सरकार की अभी जांच जारी है। भारत सरकार अब ऐप्स के लिए नियम बना रही है जिन पर सभी को खरा उतरना होगा और अगर ऐसा नहीं होता है तो उन ऐप्स पर बैन होने का खतरा रहेगा। हमारे इंडियन गवर्नमेंट मोदी सरकार ने कुछ दिन पहले 59 चीनी ऐप को प्ले स्टोर से बैन कर दिया था इंडिया में, जिनमें सबसे पॉपुलर टिकटॉक भी शामिल था। हमारे इंडियन गवर्नमेंट का बड़ा प्लान है ताकि साइबर सिक्योरिटी को मजबूत बनाना जा सके और भारतीय नागरिकों के डेटा को सिक्योर किया जा सके। इन्हीं को लेकर दोस्तों के ऊपर जो कि चाइना के एप्लीकेशन 275 एप्लीकेशन ऐसे हैं जिनके ऊपर सरकार की लगातार जांच जारी है। तो क्या पता दोस्तों इनमें से कई सारे एप्लीकेशन इंडिया में और भी इस महीने के अंत तक बैन हो सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आपको लगता होगा कि शायद ये नहीं हो सकता, लेकिन दोस्तों मैं आपको याद दिला दूं, टिकटॉक बैन होने से पहले भी इस तरह काफ़ी खबरें इंडिया में पहले से ही आ चुकी थी। लेकिन दोस्तों हम सभी ने उन सारे न्यूज़ के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन आखिरकार टिकटॉक के साथ साथ ऐसे बड़े बड़े एप्लीकेशन जो है वो इंडिया में बैन कर दिए थे हमारे सरकार ने। तो दोस्तों क्या पता अब इसके बाद जिन सारे एप्लीकेशन के ऊपर अभी जांच हो रही है इनमें से कई सारे एप्लीकेशन भी दोस्तों बैन हो सकते हैं। इन सारे एप्लीकेशन के ऊपर अभी सरकार जांच कर रही है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस महीने के एंड तक इनमें से बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन होंगे जो कि हमारे इंडिया में प्ले स्टोर के ऊपर हमें बैन होते नजर आएंगे। तो यही सब दोस्तों आपको इस वीडियो में मुझे आपको बताना था। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को कर देना दोस्तों छोटा सा लाइक। चैनल पर दोस्तों आप नए हो तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को कर दीजिए प्रेस। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, good luck, good day and thank you for watching this video.